पिंपल्स क्यों हो रहे हैं? क्योंकि ऑयली स्किन है। पर बाल क्यों नहीं बढ़ रहे हैं? क्योंकि Low hair porosity है। Low hair porosity पे टेंशन लेने वाले वही लोग होते हैं जो अपनी क्लियर ग्लास और पोरलेस स्किन होने के बावजूद भी इस बात की टेंशन लेते हैं कि यार आखिर स्किन पे लगाएं तो लगाएं क्या। मजाक नहीं कर रही हूँ, सच कह रही हूँ यार। जब already clear and glass skin मिली हुई है तो टेंशन किस बात की, और जब Low porosity hair मिले हुए हैं तो फिर टेंशन किस बात की। आपको पता है Low hair porosity सबसे कम मेंटेनेंस मांगता है। तो चलो समझते हैं कि Low hair porosity क्या होता है और जानते हैं Low hair porosity के सिंपल सा हेयर केयर रूटीन, जिसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ पानी से हेयर वॉश करना है और आपके बाल ना बहुत ही ज़्यादा Silky एंड Shiny हो जाएंगे। तो देखो, मैंने अपने हेयर को ख़राब कर दिया हर एक इंग्रेडिएंट यूज़ करके जो मेरे लिए ना बना भी नहीं था। अब मैंने इसलिए यूज़ किया ताकि जिनके हेयर हाई पोरोसिटी के हैं ना, मैं उन्हें भी सजेस्ट कर सकूँ कि आप कौन सा वाला हेयर मास्क यूज़ कर सकते हो। पर आज से ना मैं भी ना सिर्फ Low hair porosity वाले ही हेयर मास्क यूज़ करूँगी जो कि मेरे हेयर के लायक बने हुए हैं। अब आप सोच रहे होगे कि मैं ये हेयर पोरोसिटी वर्ड यूज़ कर रही हूँ पर इसका मतलब क्या है। तो देखो, जैसे स्किन के टाइप होते हैं ना, ड्राई, ऑयली या फिर कॉम्बिनेशन या फिर नॉर्मल, वैसे ही हेयर के भी टाइप होते हैं, low hair porosity, high hair porosity या फिर मीडियम हेयर पोरोसिटी। इसको ना टेस्ट किया जाता है। आप इसे सिंपली घर पे टेस्ट कर सकते हो सिर्फ पानी के साथ में। इसे कैसे टेस्ट करना है इस पर मैंने डिटेल में वीडियो बना दिया है जो कि आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ पर इसे चेकआउट कर सकते हो। अब देखो, जो वर्जिन हेयर होते हैं ना, वर्जिन हेयर मतलब कि जिन पे कोई भी केमिकल ट्रीटमेंट नहीं किया गया है, ना ही कोई dye, colouring, keratin treatment, smoothening, straightening, ऐसा कुछ भी नहीं किया गया है ना, तो मोस्टली इंडियन हेयर जो होते हैं ना वो Low hair porosity में ही आते हैं। बाकी वेदर एंड बाकी चीज़ों पे भी डिपेंड करता है, लेकिन मैं एवरेज परसेंटेज दूँ तो 80% से ज़्यादा लोगों के हेयर ना Low hair porosity में आते हैं। तो चलो देखते हैं सिंपल सा हेयर केयर रूटीन और इससे रिलेटेड सारे क्वेश्चंस के जवाब। तो पहला क्वेश्चन आता है, क्या Low porosity hair को ग्रो करना टफ है? तो जो लास्ट टाइम मैंने वीडियो बनाया था डिटेल में what is hair porosity, उसमें मैंने सिंपल सा आंसर किया था येस, बट आज के वीडियो में मैं सिंपल सा आंसर दे रही हूँ नो, अगर आप उसे अच्छे से ट्रीट करते हो तो। अब देखो, Low hair porosity के जो क्यूटिकल्स होते हैं वो इतने ज़्यादा टाइटली क्लोज्ड होते हैं कि वो पानी भी एब्जॉर्ब नहीं कर पाते हैं और कोई भी मॉइस्चर एब्जॉर्ब नहीं कर पाते हैं। अब हो जाती है मॉइस्चर की कमी, जिसकी वजह से वो स्ट्रांग नहीं रह पाते हैं और टूट जाते हैं। हेयर के अंदर पानी जा ही नहीं पाता तो वो डिहाइड्रेटेड हो जाते हैं और बीच में से ही टूट जाते हैं। जो Low porosity hair होते हैं ना वो मोस्टली ना एंड से काफ़ी ज़्यादा ड्राई होते हैं। अब मुझे भी ना आपने देखा होगा मेरे जो बाल हैं ना वो मोस्टली नीचे से ही पतले हो जाते हैं, बीच में से टूटना शुरू हो जाते हैं क्योंकि मॉइस्चर की कमी होती है। अब Low porosity hair को ग्रो करने की ट्रिक क्या है? तो सिंपल सी ट्रिक है, कीप हेयर स्ट्रैंड्स हाइड्रेटेड। मतलब सिंपल है कि आपको अपने जो हेयर हैं उन्हें हाइड्रेटेड रखना है, उन्हें मॉइस्चराइज्ड रखना है। अब जो ऑयलिंग है और वॉशिंग है, ये दोनों चीज़ें बहुत ही मेजर रोल प्ले करता है हेयर को हाइड्रेटेड रखने में। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि हमें हमारे हेयर को कितना फ्रिक्वेंटली वॉश करना चाहिए। तो देखो, बाकी हेयर टाइप्स के कंपैरिजन में जो हमारे हेयर है ना वो डर्ट एंड ऑयल को ज़्यादा ईजिली एक्यूमुलेट नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से वो गंदे भी नहीं होते हैं और उन्हें ज़्यादा फ्रिक्वेंटली वॉश करने की नीड नहीं होती है। क्योंकि ओवर वॉश करने से भी ना जो हमारे बालों का नेचुरल ऑयल है ना वो चला जाता है, जिसकी वजह से हमारे बाल बहुत ही जल्दी ड्राई हो जाते हैं।
तो क्या सजेस्ट किया जाता है कि आपको ना हफ्ते में एक बार या फिर दो बार वॉश करना चाहिए। अब वो डिपेंड करता है आपके बालों पे कि आपके जो बाल हैं कितना जल्दी ऑयली हो जाते हैं। अगर आपके बाल ज़्यादा जल्दी ऑयली नहीं होते हैं तो आपको जल्दी वॉश करने की नीड नहीं है। पर देखो यहाँ पे एक ट्रिक है। देखो अगर आप ज़्यादा वर्कआउट करते हो या फिर आपको स्वेट वगैरह ज़्यादा आता है और आपको अगर लग रहा है कि आपके बाल बहुत ग्रीसी हो चुके हैं, डर्टी हो चुके हैं, उन्हें वॉश करने की नीड है, तब आपको वॉश करना चाहिए। और अगर आपकी जो लाइफस्टाइल है काफ़ी ज़्यादा सेडेंट्री है, कोई पॉल्यूशन में जाना नहीं है, कोई वर्कआउट नहीं होता है और हफ्ते के बाद भी आपको आपके बाल बहुत ज़्यादा फ्रेश लगते हैं, तो आपको सिर्फ एक हफ्ते में एक बार ही वॉश करना चाहिए। तो वॉश करने का बहुत ही सिंपल सा रूल है, wash when you feel like washing. जब आपको लगे कि आपको बालों को धोने की ज़रूरत है तभी सिर्फ आपको आपके बालों को धोना है। अब बालों को धोना कैसे है वो जानने से पहले ये जान लो कि आपको कितना फ्रिक्वेंटली अपने बालों पे ऑयल लगाना चाहिए। देखो Low hair porosity को चाहिए होता है मॉइस्चर। अब देखो ये भी डिपेंड करता है कि आपके जो बाल हैं कितना फ्रिक्वेंटली ऑयली हो रहे हैं। जैसे मेरे बाल चार, पाँच और छः दिन के बाद जाकर के ऑयली होते हैं, तो मैं सजेस्ट करती हूँ डेली ऑयलिंग यूज़ करना। मैं ज़रा सा स्कैल्प पर और ज़रा सा लेंथ पर ऑयल यूज़ करती हूँ। बट अगर आपके बाल एक दिन में या दो दिन में ही ऑयली हो जाते हैं तो आप हर दो या तीन दिन में ऑयल को यूज़ कर सकते हो या फिर हर हेयर वॉश के पहले भी उसे यूज़ कर सकते हो। बट मैं मोस्टली सजेस्ट करती हूँ डेली यूज़ करना, जिनके भी जो स्कैल्प है वो ज़्यादा जल्दी ऑयल को प्रोड्यूस नहीं करता है। अब ऑयल कौन सा यूज़ करना चाहिए, तो कोई भी लाइट ऑयल आपको यूज़ करना है। लाइट ऑयल का जो मॉलिक्यूलर साइज़ होता है वो स्मॉल होता है और जो हमारे क्यूटिकल्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा टाइटली क्लोज्ड होते हैं। अब टाइटली क्लोज्ड क्यूटिकल्स में से इतनी ईजिली अंदर चीज़ें जा नहीं पाती हैं, तो लाइट ऑयल जो होता है वो फिर भी ईजिली अंदर चला जाएगा, जिससे कि आपके हेयर मॉइस्चराइज्ड रहेंगे। कुछ एग्जाम्पल्स हैं लाइट ऑयल के, जैसे कि सेसमे ऑयल, बादाम रोगन oil, grape seed oil, jojoba oil या फिर आर्गन ऑयल। और कुछ एसेंशियल ऑयल्स को भी आप यूज़ कर सकते हो, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दो बता रही हूँ, रोजमेरी एसेंशियल ऑयल या फिर लेवेंडर एसेंशियल ऑयल। अब ऑयलिंग करनी कैसे है, तब जो भी ऑयल यूज़ करो उसे गर्म करके यूज़ करो। गर्म उतना ही करना है जितना कि आपकी फिंगर्स पे आप सह सको, क्योंकि ये जो हमारा टच सेंस होता है ना, आप इससे पता कर सकते हो कि आपको कौन सी चीज़ कितनी गर्म या फिर कितनी ठंडी लेनी चाहिए। सेंसेस का अप्रूवल होना बहुत ज़रूरी है। अगर फिंगर्स पे आप उतना गर्म सह सकते हो तो ठीक है, और अगर नहीं सह सकते हो तो आपको फिर वो चीज़ को ठंडा या फिर गर्म करना पड़ेगा, फिर चाहे वो खाने की बात हो या फिर सर पे लगाने की। अब देखो ऑयल को गर्म करके यूज़ करने से क्यूटिकल ओपन होता है और जो ऑयल है वो ईजिली अंदर चला जाता है। हमारा जो एक एक हेयर स्ट्रैंड है ना वो तीन लेयर्स के साथ में बना होता है। पहला जो क्यूटिकल का लेयर होता है ना वो एक प्रोटीन से बना होता है जिसे कि केराटिन कहते हैं। वो ना बहुत ही ज़्यादा टाइटली क्लोज होता है और ऑयल अंदर जा नहीं पाता, तो थर्ड लेयर तक पहुंच ही नहीं पाता, और थर्ड लेयर तक नहीं पहुंचेगा तो बाल बहुत ही ज़्यादा डिहाइड्रेटेड रहेंगे और टूटने भी लगेंगे। अब आपने गर्म ऑयल लगा लिया, अब फिर आपको मसाज करनी है। अब देखो अगर मसाज करने पे आपको हेयर फॉल हो तो मत करना, क्योंकि हेयर को लंबे समय तक मॉइस्चर नहीं मिला है ना तो वो अंदर से बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेटेड है और हल्के से प्रेशर से भी ना जल्दी टूट जाएगा। तो बस सिर्फ आपको ऑयल लगा लेना है और ऑयल के बाद ना आपको स्टीम देना है। जो Low porosity hair होते हैं ना उनके लिए हीट ना उनकी गुड फ्रेंड होती है।
स्टीम के लिए ना आप यहाँ पे हॉट टॉवल का या फिर स्टीमर कैप का भी यूज़ कर सकते हो। अब अगर डेली ऑयलिंग कर रहे हो तो स्टीम डेली देने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको डेली गर्म ऑयल को ही यूज़ करना है और स्टीम जो है वो आपको हर हेयर वॉश के पहले दे देनी है। अब ये तो हो गया ऑयलिंग का। अब हमें हेयर को वॉश कैसे करना है वो जानते हैं। तो कितने दिन में करना है वो तो मैंने समझा दिया, पर कैसे करना है ये सुनो।
हेयर को पहले तो हॉट ऑयल ट्रीटमेंट दे दो एक घंटा पहले और उसके बाद पंद्रह मिनट पहले स्टीम दे दो।
ठीक है, इसके बाद आपको हेयर को वॉश करना है शैम्पू की मदद से, लेकिन गर्म पानी से। ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, लेकिन वार्म वाटर से थोड़ा सा हल्का ज़्यादा गर्म होना चाहिए। फिर लगा लो आप हेयर मास्क गीले बालों में। कौन सा हेयर मास्क लगाना है, जो भी आप घर पे बनाते हो वो लगा सकते हो, या फिर बाहर से जो भी ला सकते हो वो लगा सकते हो। अब बाहर से कौन सा है क्या उसकी हम आगे बात करते हैं, बट सुनो, घर का जो मॉइस्चराइजिंग हेयर मास्क है ना उसे आपको गीले बालों में ही लगाना है और 10 मिनट के बाद ना वॉश कर लेना है। और जो मॉइस्चराइजिंग नहीं है, जैसे कि अनियन जूस है या फिर जिंजर जूस है, उसे आप यूँ भी सूखे बालों में लगा सकते हो और उसके बाद आपको हेयर को वॉश कर लेना है। और अगर आप हेयर मास्क नहीं लगाते हो ना तो आप कंडीशनर का भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, ठीक है। फिर अब आपका यहाँ पे हेयर वॉश पूरा हो गया, देन आपको यूज़ करना है बादाम रोगन ऑयल को, वो भी गीले बालों में लगाना है। जैसे हम लोग सीरम लगाते हैं ना गीले बालों में, तो वैसे ही गीले बालों में आपको बादाम रोगन ऑयल लगाना है। देखो गीले बालों में ना क्यूटिकल्स ओपन होते हैं तो ऑयल ईजिली अंदर चला जाएगा और फिर धीरे धीरे क्यूटिकल्स क्लोज हो जाएंगे तो ऑयल बाहर नहीं आ पाएगा और मॉइस्चर जो है आपके बालों के अंदर रह जाएगा और इससे आपके बाल ना बहुत ज़्यादा Silky हो जाएंगे। फिर आपको एयर ड्राई कर लेना है और ड्रायर का यूज़ नहीं करना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि कौन सा शैम्पू यूज़ करना चाहिए। देखो शैम्पू में सिलिकॉन, सल्फेट, पैराबेंस नहीं होना चाहिए। मैं आपको यहाँ पे तीन शैम्पू सजेस्ट कर रही हूँ जिसमें से मैंने दो खुद ट्राई किए हुए हैं। फर्स्ट है लव ब्यूटी एंड प्लैनेट का lavender shampoo plus conditioner, second है Plum avocado plus argan frizz का कंडीशनर और शैम्पू, और थर्ड है मॉम्स को का प्रोटीन शैम्पू और कंडीशनर। अब प्रोटीन जो है वो हेयर के लिए अच्छा नहीं होता है, जो कि हमारे हेयर है स्पेशली Low hair porosity का, बट मैंने पर्सनली ना इसे यूज़ किया हुआ है और इसका रिजल्ट मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है, इस वजह से मैं इसे सजेस्ट कर रही हूँ। वीडियो के बीच में एक सिंपल सी टिप देना चाहूँगी कि आप ना जो स्क्रंचीज़ यूज़ करते हो ना, वो सैटिन का जो कपड़ा होता है ना उसके यूज़ किया करो, उसके स्क्रंचीज़ यूज़ करो और स्कार्फ्स यूज़ करके रात में सोया करो, इससे आपके बाल ना डैमेज नहीं होंगे क्योंकि फ्रिक्शन क्रिएट नहीं होगा। अब देखते हैं कुछ गुड और बैड इंग्रेडिएंट्स जो कि आप अपने हेयर मास्क के लिए यूज़ कर सकते हो और ये इंग्रेडिएंट्स ना नेचुरल हैं और घर के हैं। तो गुड इंग्रेडिएंट्स में आता है aloe vera gel, flax seeds, glycerine, onion juice, ginger juice. Bad ingredients में आता है castor oil, coconut milk, banana, mayonnaise, eggs का प्रोटीन, योगर्ट यानी कि कर्ड जो होती है, बटर्स जो होते हैं और फिर राइस के जो हेयर मास्क होते हैं वो। अब मुद्दा ये आता है कि जो कोकोनट ऑयल है उसे यूज़ करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, क्योंकि काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि भाई करना चाहिए और काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि नहीं करना चाहिए।
तो देखो कोकोनट ऑयल जो होता है ना वो गुड में आता है। ये थिक ज़रूर होता है बट ये इतना भी थिक नहीं होता है कि आपके बालों को डैमेज कर दे, पर फिर से ये डिपेंड करता है कि जो आपके बाल हैं वो कितना जल्दी ऑयली हो जाते हैं। अगर आपके बाल ज़्यादा जल्दी ऑयली हो जाते हैं तो कोकोनट ऑयल आपके लिए नहीं है। और आप सोच रहे हो कि मैंने ये एग्स का और ये जो दही का है वो क्यों मना किया है, क्योंकि इनका जो प्रोटीन कॉन्टेंट होता है ना वो बहुत ही ज़्यादा हाई होता है और हमें इतना हाई प्रोटीन नहीं चाहिए, वरना हमारे जो बाल हैं वो डैमेज हो जाएंगे। अब ये पूरा वीडियो देख करके आपको लगेगा कि यार इतना झंझट है Low hair porosity में, तो काश हमारे हेयर हाई या फिर लो नॉर्मल हेयर पोरोसिटी की होते। तो मैं आपको बता दूं कि लो और नॉर्मल हेयर पोरोसिटी जो होती है ना उसमें सबसे कम मेंटेनेंस लगता है और सबसे ज़्यादा Silky, Shiny और हेल्दी बाल यही वाले दिखते हैं। अगर हाई हेयर पोरोसिटी होती ना आपकी तो आप तो पागल हो जाते हर बार हेयर मास्क यूज़ कर करके। तो अब अगर आपने ना इस पूरे वीडियो को देख करके नोट्स नहीं बनाए हैं तो इस पूरे वीडियो में बताया गया हेयर केयर रूटीन में आपको शॉर्टकट में समझा देती हूँ और बहुत ही सिंपल है। तो फर्स्ट है आपको ऑयल को गर्म करके यूज़ करना है। सेकंड है
हेयर वॉश के पंद्रह मिनट पहले।
आपको ना हॉट ऑयल ट्रीटमेंट लेना है। थर्ड स्टेप है आपको शैम्पू से वॉश करना है और पानी गर्म होना चाहिए। फोर्थ स्टेप है आपको ना मॉइस्चराइजिंग हेयर मास्क लगाने हैं घर के बने हुए या फिर कंडीशनर का यूज़ करना है। और फिफ्थ है गीले बालों में बादाम रोगन ऑयल लगाना है। बस ये सिंपल सा फाइव स्टेप जो हेयर केयर रूटीन है वही आपको फॉलो करना है। और सुनो, अगर आपका हेयर मास्क घर का बना हुआ है उसमें अगर ऑयल हो तो गीले बालों में तो लगाना ही है आपको, लेकिन शैम्पू से पहले लगाना है। और अगर उसमें ऑयल नहीं है तो आप शैम्पू के बाद भी इसे यूज़ कर सकते हो। और एक और टिप सुनो, Low hair porosity है ना उनको छोड़ दो, वो खुद ही ठीक हो जाते हैं। बस उन्हें ना अंदर से स्ट्रांग रखो, प्रोटीन ज़्यादा खाओ, पानी ज़्यादा पियो। आपने देखा होगा काफ़ी सारी लड़कियाँ ना कुछ भी नहीं करती, उनके बाल ना बहुत ही ज़्यादा Silky एंड Shiny होते हैं, और जो इतना कुछ करते हैं ना उन्हीं के ड्राई होते हैं क्योंकि उनमें ना प्रोडक्ट बिल्डअप की प्रॉब्लम हो जाती है। Low hair porosity को ना एक स्किन से कंपेयर करो, कुछ लोगों की स्किन बहुत ज़्यादा क्लियर होती है, काफ़ी ज़्यादा ग्लास स्किन ग्लोइंग होती है और उनको पिंपल्स नहीं होते हैं। क्यों? क्योंकि उनके जो क्यूटिकल्स हैं वो इतने ज़्यादा टाइट होते हैं कि उनमें डस्ट और डर्ट वगैरह जाती ही नहीं है, तो उनके पिंपल्स होंगे कैसे। अब देखो Low hair porosity को ना आपको Silky बनाना नहीं पड़ता है, उनके लिए ना प्रोडक्ट्स पे खर्चा करने से ज़्यादा अच्छा है आप उन पे डाइट पे खर्चा करो, क्योंकि ये ऐसे हेयर की क्वालिटी है ना कि इसे आप अगर डेली पानी से भी वॉश करते हो ना तो ये बहुत ज़्यादा Silky रहेंगे। और हाँ, पानी तो ना Low hair porosity का बेस्ट फ्रेंड है। तो ये सिंपल से हेयर केयर रूटीन को ट्राई ज़रूर करना, और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, बहुत मेहनत लगी है ये पूरा वीडियो बनाने में। और जो भी इस पूरे वीडियो में आपको कोई भी क्वेश्चन आ रहा हो ना माइंड में, तो वो आप मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मुझे *Instagram*💚 पे भी पूछ सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मुझे ब्लॉग चैनल पे फॉलो कर लेना, उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने देके रखी हुई है। और अगर आपकी हेयर पोरोसिटी जो है वो हाई है या फिर नॉर्मल है तो कमेंट करके बताओ, मैं उस पर भी इसी तरह से डिटेल में वीडियो बना दूंगी ताकि आप उन्हें भी अच्छे से क्योर कर सको। ठीक है, तो अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।